एक लिए क् calendar डिस्टीबूशन क्या है ये क्लास में शुडंस का जब टैस्ट होता है और आपको उन है लिखा रहे हैं 1790 ठीक है 20 17 17 14 13 18 and 14 and 50 ये पाँच बच्चों के मार्क्स रिकॉर्ड की कि नहीं जो फार्स्ट मार्क से वो सकॉर्णिंग टूप मैस और जो सेकिंड मार्क से वो फिए यह पाँच बच्चों का रिकॉर्ड है एक है तो इस टाइप का जो हमारे पास पास distribution आती है उसे हम कहते है लग्या पता इस इस वाल दा बाइबरेट distribution ओके ठीक है आज अब हम करते हैं नेक्स्ट हमारे पास covariance कि क्या होता है कि देखो कोवेरेंस ठीक है सबसे परहें कोवेरेंस की definition लिख लेते हैं ठीक है फिर उसके बाद मापको इसके कोशन भी करेंगे ठीक है लेट एक्स आई कॉमा य आई ठीक है विर आई आई कि क्या है मारे पास वन कॉमा टू कॉमा थी कॉमा अप्टू सो ओन कॉमा एक जब आई की वैल्यू वान सब्सेटूट कर गोए एक्स वान वाइबान आजाएगा फर्स्ट जब आई की वाल्यू वाइबरेट दिस्ट्रिबूशन ठीक है विर एक्स वन कॉमा एक्स टू कॉमा एक्स ट्री कॉमा अप्टू सो ओन एक्स एं यह जो है ठीक है आर दा वैल्यू जो और अर दा values of variable x and y1 y2 up to so on yN ठीक है घुड़ू जोज ओफ ओन ठीक है अर दोज ओफ 1 ठीक है řेंगा ऎक्स सुड जो को वेज बतीवि चाए बतीम एक्स और एक्स कॉमा ए जो को बतीब आएक्स ठीक है बिट्विन X and Y is denoted by is denoted by covariance of X, Y ठीक है और इसकी वाल्य क्यों थी covariance of X, Y is equal to 1 by N summation X I minus X bar and Y I minus Y bar ठीक है X bar क्या है mean यानि कि summation X I upon N और Y bar क्या है मेरे पास summation Y I upon N यह भी mean है ठीक है ओके तो यह है मेरे पास covariance की definition ठीक है अब दिखको मैं आपको इसका फ्रेसा meaning clear कर दूं को कि मतलब क्या है को विरी का मतलब होता है कि जो हमारे पास covariance ठीक है जो observation है जो वह पास यहांपर पेर होते हैं observation में यह जो पेर होते हैं ठीक है यह कैसे वेडिक करते हैं और कैसे change करते हैं उसे हम covariance कहते हैं ठरहा है तो हुआ कि एक एकजांपल कंसीडर हते हैं कि हुआ है कि हम दो बढूर्ब्स कंसीरडर करहें एक मालू साइज औफ ऑफ और दूसरा है मेरे पास की इसका प्राइज हों अगर साइज ऑफ हौस मालूं फिफ्टीन स्केल मीटर है तो उसका प्राइस है वान लाग रुपीज ठीक ह है अगर मेरे पास वह यहां थे यहां से साइज हो रहा है वैसे वहाँ पर उसका पर उसका साईज हो रहा है यही तो हमारे पास हो बेरेंस है ठीक है कि जो pair of observation है वो जो varying कर रहे हैं जो change कर रहे हैं उसके बारे में हमें बताता है ठीक है covariance का है जो pair है ठीक है यह जो pair है 1500,1 lakh ठीक है and 1800,2 lakh और 2100,3 lakh ठीक है तो covariance हमें बता रहे हैं जो हमारे पास pair बन रहे हैं इसमें क्या change आ रहा है ठीक है तो यह हमें covariance कर बता रहा है जैसे जैसे size increase हो रहा है house का वैसे वैसे उसका price भी increase हो रहा है इसे हम covariance कहते हैं ठीक है देखो हमने ठीक है previous chapter में study किया था variance के बारे में तो variance क्या था 1 by n summation x i minus x bar का whole square i 1 to n यही था ठीक है जाने कि variance था क्या हमारे पास arithmetic mean था किसका यह क्या था हमारे पास arithmetic mean था किसका square of the deviation about mean ठीक है और covariance क्या हमारे पास variance क्या था ठीक है विरिंस क्या है arithmetic mean यानि कि क्या है mean है किसका square of the deviation about mean square of the deviation about the mean ठीक है और covariance क्या है यहां पर हमारे पास covariance भी हमारे पास arithmetic mean है ठीक है किसका product of the corresponding deviation of x and y ठीक है? ओके? यहाँ पर 1 by N इंटो समीशन आई 1 to N XI माइनस X बार इंटो XI माइनस X बार लिख सकते हैं स्केर को ऐसे हम ठीक है? ठीक है? तो एक चीज़ देखो यहाँ पर ठीक है? यहाँ पर यह किये covariance of XY किसके इक्कल है? variance of X और x के एक्कूल हो जाएगा यहां पर मेरे पास दो वेरेबल है x एक य यहां पर मेरे पास विरेबल है । यहांपर नहीं होते हैं वैसे यह पर year पर मां आपको यह चीज बता रहा हूं यह दोनौ की चीज बनेगा वो हमें बताएगा कि उसमें क्या वेरी हो रहा है कि क्या चेंज आ रहे हैं जैसे से हाउस का प्राइस इंक्रीज हो रहा है हाउस का साइस इंक्रीज हो रहा है तो पड़ाइस इंक्रीज हो रहा है तो यह जैसे आपके पास और लेते हैं एक ग्जांपल मा और बताता हूं जैसे आपके पास डिमांड एंड प्राइस की बात करते हैं डिमांड एंड प्राइस डिमांड एंड प्राइस देखो किसी भी चीज की जितनी ज़्यादा डिमांड होगी ठीक है एक चीज ध्याना डिमांड और प्राइस एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं जैसे जैसे प्राइस इंक्रीज करता चाहेगा जैसे प्राइस इंक्रीज करता चाहेगा ठीक है डिमांड उसकी अगर उसका प्राइज आप इंग्रीस का दो करें तो इसके इमांड काम हो जाए तो यह भी हमारे पास क्या है को विरियंस के बारे में बताता है ओके यह चीज समझ में आई है ठीक है आज यहां पर इस कोश्चन करते हैं तो यह की कोश्चन है मोथे फाइंट निकालना है यानि कि यह पूछ आएगा बिट्वीन एक्स दोड़ा क्या किया है वन वाट एंट समीशन आई वान टू एंट एक्स आई-एक्स-बार इंट यहां पर एंड का मतलर नंबर आप टर्म्स यहां पर हमारे पास पास कितनी है number of terms कितनी यहां पर 1 2 3 4 5 5 है तो यहां आई 1 2 5 जाएगा ओके आजाओ n की value क्या है हमारे पास 5 हमें क्या निकालना है यहां पर दिखते जाओ x i minus x bar निकालना है x i minus x bar निकालना है फिर हमें y i minus y bar निकालना है फिर उसके बाद हमें एक चीज़ और निकालनी है x i minus x bar into y i minus y bar फिर इनका जो sum आएगा summation x i minus x bar into y i minus y bar ठीक है वो यह value आजाओ निकालते हैं देखो x इसको sum करो तो यहां पर summation x i कितना जाएगा कि पांच नो दिन बार 15 और इन्हें आड़ करो 6 6 12 20 30 summation y i is equal to 30 अब आपको यह x i minus x bar तो सबसे पहले x bar निकालो x bar कियाएगा आजएगा तो यह इनके मैंने कि 15 आपां 5 विच इकल तो 3 एंड y bar निकाल एंड तो इसमीशन y i upon n is equal to 30 upon 5 एंड विच इकल तो 6 ठीक है ठीक है ठीक आजाएगा 1-3 इस-2 2-3-1 0 1 & 2 y i minus y bar यादिक 2-6-4 माइनस 2 0 2 & 4 अब इन दोनों को multiply करना है यहां पर लिखा है तो यह जाएगा मानलो अगर अब मीन आपके पास यहां पर यह जो मीन है इंटीजर नहीं आते हैं ठीक है अगर मीन हमारे पास इंटीजर नहीं आते हैं तो यहां पर क्या पास मीन जो है यहां पर क्या रहा है तो हमने क्या यूज करना है फार्मूला भी यूज कर सकते हो 1 यहां यहां पर जो मीन है ठीक है एक्स बार और वाई बार जो हमारे पास इंटीजर नहीं हमारे प्वांट में आ रहे हैं तो तो हम क्या करेंगे इस यूज करें के विट्वीन यह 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 फिर यह तो यह पर correct यहां पर टेबल की तो बात ही नहीं तो आप यहां पर ट्रह फार्मूला यूज करोगे कोवेरियंस ठीक है, between x and y, क्या होता है, हमारे पास, 1 by n, ठीक है, फार्मूला किया था, ठीक है, फार्मूला किया था, ठीक है, उठाओ, value substitute कर दो, सब्सक्राइब कर था, तो समीशन xy minus 115 upon n is 10, minus 1 by 10 into 50 and 1 by 10 into 30 and which is equal to minus 11.5 minus क्या जाएगा, 15, यही आएगा, देखू, यहाँ पर एकोशन, गड़ बड़ है, this is plus 115, ठीक है, and this is 10, ओके, यहाँ पर क्या आएगा, मेरे पास 10 and this is minus and minus क्या जाएगा, यह 5 and which is equal to 6.5, ठीक है, ओके, आजाओ, एक एक इसांपल और करते हैं, ठीक है, आपको, कोवेरियंस ओफ एक्स फाई निकाल ले हैं, बस यह वैल्यू इस आपके पास चेंज हैं, ठीक है, second example है, submission xi is equal to 55, submission yi is equal to 74 and submission xi yi is equal to 411 और n is equal to 10, ठीक है, ठीक है, तो दीक है, तो दीक है, यहाँ पर कोवेरियंस of x, y क्या जाएगा, 1 by n, summation xi yi minus 1 by n, summation xi and 1 by n, summation yi which is equal to 1 by n, 1 by n is 1 by 10, ठीक है, and submission xi yi की value substitute कर तो कितने है, 411 minus submission xi is 55 upon 10 into submission yi is 74 upon 10, यह चीज़ आजाएगी, तो 511s आ, 5237 and which is equal to 41.1 minus 7, 40.7, ठीक है, कितना गया, 40.7 and इनको subtract कर लो, तो 0.4, में पास covariance कितना जाएगा, between x and y is 0.4, यह चीज़ आई समझ में, ठीक है, आओ, और करते हैं example, देखो, बोलते हैं, find the covariance of x and y, between the variance x and y, variance x of y की बिच में आपने covariance निकाना है, तो covariance of x, y के हैं मेरे पास, 1 by n summation x i y i minus 1 by n summation x i and 1 by n summation y i, इसका formula का use करना है, summation x i भी दिया है, summation y i भी दिया है, n भी दिया है, लेकि summation x i y i नहीं दिया है, और आपके पास यह चीज़ दी, तो हम इसका use करेंगे, क्या दिया है, आपके पास, summation x i minus 10 and y i minus 15 is equal to 60, यह क्या आजागा, summation x i y i minus 15 x i multiply करें, minus 10 y i and plus 150 is equal to 60, इसका दिया है, summation x i y i minus 15, summation x i minus 10, summation y i and plus summation 150 is equal to, मेरे पास क्या गया है, यहाँ पर 60 आगया, ठीक है, ओके, तो देखो, यह क्या जाएगा, मेरे पास, summation x i y i minus 15, summation x i की value 100, into 100, minus 10, summation y i i की value 140, plus summation 150, summation 150, देखो, number of terms कितनी मेरे पास 10, यानि कि, यह मेरे पास i 1 to 10 है, ठीक है, यह सभी i 1 to 10 है, तो यानि कि, summation i 1 to 10, 150, तो 150 को 10 times add करना है, किने times add करना है, 10 times, तो क्या जाएगा, 150 into 10 is equal to 16, ध्यान लगना तुर्ण से इसका, summation x i y i minus 1500, minus 1400, plus 1500 is equal to 16, ठीक है, तो 1500 से 1500 कट गया, तो summation x i y i की value 1460, उठाओ, यह value यहाँ पर substitute कर दो, ठीक है, तो देखो, co-variance of x, y की value क्या जाएगी, 1460 upon n is 10, minus 1 by 10 is 1 by 10 and summation x i is 100, and into 1 by 10 into summation y i is 140, 10 कट गया, यह ऐसे था bracket में, तो कितना गया मेरे पास 146 minus 140 and which is equal to 146 by which is equal to 6, ठीक है, तो यह आ गया, तो यह थोड़ा सा ध्याहाँ रखना है, ठीक है, आजो next है हमारे पास, कि अगर हमारे पास by great data दिया है, तो उस case में हम covariance कैसे निकालेंगे, ठीक है, आजो question करते हैं, देखो, on finding covariance when vibrate data is given, यह आपके पास vibrate data, यह पता है कि इस type data आपके पास दिया है, question में, यह आपके पास 2,4, 10,15, 20,12, 10,16, 17,17, 12,10, 15,11 and 16,8, इस type का आपके पास data दिया हुआ है, ठीक है, जिसे मैंने इस form में लिख लिए है, अब आपको यहां पर covariance निकालना, देखो, covariance of, x and y क्या जाएगा में पास, one by n, submission x i, y i, minus one by n, submission x i, into one by n, submission y i, यही आएगा, ठीक है, अब देखो, यहां पर तो, submission x i, तो मैं निकाल सकता हूँ कि इन्हें add करतो, में पास submission x आ जाएगा, इन्हें add करतो, तो में पास submission y i निकालना है, तो सबसे पहले आपको x i y i निकालना परेगा, फिर इनको add करतो, submission x i y i b आ जाएगा, ठीक है, आजो, कले देने, क्या जाएगा, शारी, पिंजास, तुन्जा, आर्काट, गतर, छेटर, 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 शेटर, छेटर, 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 छ ठीक है, अब x i y i nिकालना है, क्या जाएगा, 150, 240, 160, ठीक है, डिस इस 289, 120, 561, 165, and 1, कि ना जाएगा, ट्वंटीएट, एड़ करो, आठ, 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 नो, सतारा, पांच, बाइटी, 0, 3, 5, 3, 8, 4, 12, 16, जिरो आ रहा है, क्या रहा है मेरे पास है, 1, 2, 6, 0, उठाओ यहां पर सब्सिटूट कर दो, तो 1 by n, 1 by n, यहां पर n की वैल्यू कहादे कि नमबर आफ तर्म्स कितनी, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 तर्म्स है, तो 1 by 8, इंटु 1, 2, 6, 0, माइनस, स्मीशन एकसाई, 1, 0, 2, अपाउन, 8, इंटु 93, अपाउन, 8, ठीक है, इंस सॉल्फ कर लो, ठीक है, 3, 15, अपाउन, 2, माइनस, 51, अपाउन, 4, तो इनको मल्टिप्लाइ कर लो, और, कितना आ जाएगा फिर, 93, 4, 7, 4, 3, अपाउन, 32, ठीक है, इन दिस इस, 1, 57.5, माइनस, इसे डिवाइड करना पड़ेगा, आपको, ठीक है, 32 से, ठीक है, इसे 32 से डिवाइड कर दो, मैं करते हैं, हाँ पर 4, 7, 4, 3, डिवाइड बाए 32, तो चार अठे बद्ती, चार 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 बद्ती, आठे कम आठ तीन आचो के बद्ती छे ठत्ती एक पैंट, तो आट दूनी शोडा लग पग यह आएगा, वन फॉर्टीट पाइंट टू टू लग बग यह आएगा, ठीक है, अगर आप इसे सब्टेट करोगे, तू टू नी तू वन नाइन आ रहा था, टू वन सब्ट्रे गएगा, तू आपके पास बाइब डाटा दीए तो आप किस तरह से निकालोगे, ओके, ठीक है, अब आजाओ, कि एक और फार्मूला है, जिससे हम गोवेंस निकालेंगे, ठीक है, और आपके पास बाइब डाटा ही, दिया होगा, ठीक है, अब वो भी कर लेते हैं, देखो, यह कोशन है सेम, जैसे हमें पीछले किया था, अब इसके लिए हम फार्मूला यूज कर रहे हैं, कोवेंस ओ एक्स कॉमा वाई, ठीक है, एंड विच इस इकल टू वन बाइन, समेशन यू आई, वी आई, माइस, वन बाइन, समेशन यू आई, एंड वन बाइन, समेशन वी आई, सेम फार्मूला जास्ट एक्स और वाई रिप्लेस कर दी हैं, हमने यू और वी से, पर यहाँ पर जो मेरे पास यू आई की वैल्यू है, वो एक्स आई मैनस ए है, और य आई की वैल्यू है, मेरे पास य आई, पर यहां पर यहां पर टीक है एक सबसे चोटी 20 टीक है 1 2 3 4 5 6 7 7 यानि एक बीच वाले वैलयू को कि फॉर्थ फ्रहीं स बसे चोटा चेका है कि ऊटम उससे बड़ा क्या है से अधिक है 2 2 3 4 38 40 43 and 56 1 2 3 4 5 6 7 ठीक है 1 2 3 4 तो आपके पास यहां पर 38 आ ठीक है लेकिन हमें calculation easy रखनी तो इसलिए मैं यहां पर क्या ले रहा हूं ठीक है तो ध्यान को हम यहां क्या ले रहे हैं बीच में यहां पर 40 ले रहा हूं और बी की वैल्यू जो हमें यहां पर क्या ले रहा हूं ठीक है मतलब आप यहां पर कोई अब यहां पर हम यहां निकाल लेते हैं एक साई मैंस 43 आप यहां पर 35 minus 43 minus 8 यह minus 9 minus 3 0 13 minus 23 and minus 5 यहां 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 आप यहां विए आजाएगा मेरे पास प्लेस ठीक है अब मुझे क्या चाहिए यू आई वी आई भी चाहिए तो यू आई वी आई क्या जाएगा मैं तो मुल्टिप्लाइग किया यू आई वी आई को 018 30 273 276-5 टीक कर दो समीशन यू आई वी आया यहां पर आएगा यहां से आजाएगा तो दिल्टो समीशन यू आई किया रहा है मेरे पास मैने सेवंटीश ट्वन्ती एंड मैस सेवंट्य मैस 30 मैस 35 टीक है और इससे अधो यह पास एक यूच्टीस आए कि ट्वे टो नेंटीट टू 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 कितना क्या फाइब 565 565 उठाओ यहां पर सब्सिटूट कर दो तो को वेरेंस ओफ एक्स फॉर्मा वाई क्या जाएगा वन बाई एंड नम्र आफ टार्म्स कितनी सेवन 1234567 तो क्या जाएगा में पास यहां पर 565 अपॉन 7-35 अपॉन 7 इंटू 7 अपॉन 7 से 7 एंड फाइड तो क्या जाएगा एटी पाइट सेवन माइनस यानि कि प्लेस फाइड यानि कि 85.7 आ रहे है तीक है इसे आगे करना होगा एक डैसी मलता को और करना होगा था और कर लेना फीक है यानि कि 85.71 यह को बिरेंस आ रहा बाइए यूजिंग इस आप तिक है है जो आप कोई भी वैल्यू ले सकते हो ठीक है तो आपके पास बहुत कोशन है वह आप ट्राइगर हो और जो भी आपको डाउट होगा वह पूछ ना ठीक है ओके